एक तरफ जहाँ पूरी दुनिया में कोरोना वायरस ने कहर मचा चुका है, तो वहीं दूसरी ओर सरकारें इनसे बचने के लिए सिर्फ मास्क और सैनिटाइजर का ही सहारा ले रही हैं। मोदी सरकार का भी कहना है कि आपको मास्क का उपयोग जरूर करना चाहिए, लेकिन डॉक्टर्स का ऐसा मानना नहीं है। इस मामले को लेकर डॉक्टर परमजीत कहते हैं कि मास्क पहनना छोड़ दो। उनका कहना है कि यदि आपको कोई बीमारी नहीं है तो आपको मास्क नहीं पहनना चाहिए। अगर आपको सर्दी, खांसी या जुकाम है तो जरूर आप मास्क पहन सकते हैं। उनका कहना है कि पूरी दुनिया में मास्क बनाकर और भ्रम फैलाकर इसका व्यापार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मास्क पहनने से कोरोना वायरस संक्रमण नहीं रुक सकता। मास्क सिर्फ उन लोगों के लिए जरूरी है जिन्हें सर्दी, जुकाम या खांसी है। सामान्य व्यक्ति को मास्क नहीं पहनना चाहिए।
Stop wearing mask for corona virus. जी हाँ, मास्क पहनना बंद कर दो प्लीज। जी हाँ, कोरोना वायरस मास्क से नहीं रोका जा सकता। किसी भी प्रकार के एन नाइन्टी सिक्स या किसी भी मास्क से नहीं रोका जा सकता। अगर आपको होना है तो होगा। बिल्कुल वैसे जैसे आपको सर्दी होगी, चाहे कोई भी वैक्सीन लगा लो, फ्लू वैक्सीन लगा लोगे तो भी सर्दी होगी, because दो सौ से ज्यादा वायरसेस हैं, दो सौ से ज्यादा वायरसेस हैं सर्दी के, फ्लू के। वैसे कोरोना वायरस है वो कहीं ना कहीं से किसी ना किसी ने, अगर आपकी आदत है नाक को हाथ लगाना, मुंह को हाथ लगाना, बिना हाथ धोए आंखों को हाथ लगाना, तो आपको होगा। अगर वो आपके एरिया में आ गया तो मास्क नहीं बचा पाएगा आपको। तो मास्क पे पैसे मत वेस्ट करो। लोग कहते हैं कोरोना एक बिजनेस है, वो बिजनेस बना रखा है। जी हाँ, ये सच है। किसने बनाया? किसने बनाया है? वो वुहान में, चाइना में बैठा एक अपना जॉब कर रहे डॉक्टर ने। किसने बनाया? एक फार्मास्यूटिकल कंपनी ने या इंडिया में बैठे किसी डॉक्टर ने? किसने बनाया वो बिजनेस? वो फार्मास्यूटिकल कंपनी अपना बिजनेस बना रही है जो बीमारी है उस पे, और आपको भेज कौन रहा है? क्या डॉक्टर ने बोला मास्क पहनो? नहीं, किसी डॉक्टर ने नहीं बोला मास्क पहनो। आपको बोल रहे हैं न्यूज चैनल। आपको बीमारी को और ज्यादा बढ़ा चढ़ा के कौन बोल रहा है? क्या किसी पूरी दुनिया में किसी डॉक्टर ने बोला है कि इससे आप मर जाओगे, पूरी दुनिया खत्म होने वाली है, एपिडेमिक है, पैंडेमिक है, पूरी दुनिया में फैल रहा है वायरस, माना बिल्कुल जैसे फ्लू है, पूरी दुनिया में है फ्लू, ऐसी कोई दुनिया में जगह नहीं है जहां फ्लू नहीं है, है हर जगह है। वैसे ही कोरोना वायरस है, फ्लू का, इन्फ्लुएंजा का एक वेरिएंट है, वो भी हर जगह पहुंचेगा, कोई नहीं रोक सकता उसको। Problem is not corona virus, problem is what you are told about corona virus. इसलिए मास्क मत पहनो, मास्क की जरूरत नहीं। मास्क की जरूरत उसको है जिसको फ्लू है, जिसको फ्लू है, जिसको खांसी आ रही, जिसको छींक आ रही, उसने पहनना है मास्क, ताकि वो दूसरों को ना दे दे। आपके मास्क पहनने से कुछ नहीं होने वाला। आपको आदत होनी चाहिए हाथ धोने की, आपको आदत होनी चाहिए कि छींक आ रही है, मास्क नहीं है तो बगल में छींको, ये अच्छी आदतें हैं, वो चाहिए। मास्क पे मास्क खरीद, मास्क की जरूरत हॉस्पिटल में है जो हमारे पास नहीं है। हमें हॉस्पिटलों में कपड़े का मास्क सिलवाना पड़ रहा है क्योंकि मास्क नहीं मिल रहे, हैंड सैनिटाइजर नहीं मिल रहे। हैंड सैनिटाइजर फिर भी चलो ठीक है, हाथ तो धोना ही चाहिए, पर मास्क की जरूरत नहीं है, मास्क खरीदना बंद कर दो।
Bureau report, EMSTV, Bhopal.